तो हे गाईज, वेलकम बैक तो माचैनल, आज हम बनाने वाले हैं शिम्ला मिर्च की सबजी, कुछ अलग अंदाज में, तो पहले मैं शिम्ला मिर्च को तियार कर लेती हूँ, इसके उपर मैं अच्छे से काट लेती हूँ, क्योंकि हम इसके अंदर स्टफिंग भरने वाले है तो पहले मैं इसके उपर का अच्छे से निकाल लेती हूँ, इसको पूरा अच्छे से खाली कर लूँगे अंदर का, उसके पूरे वीच जो रहते हैं, वो पूरे निकाल लूँगी ऐसे ही बाग शिम्ला मिर्च को भी आप कर लेती हूँ, मैं झाल थो पूरे वीच भी आप कर लोगी तो मैंने शिम्ला मिर्च का अच्छे से काट के तयार कर लिया है अब हम बनाना शुरू करते हैं तो यह सब चीजे हमें लगने वाली है जीरा, हल्दी, ब्लेक पेपर, लाल मिर्ची पाउडर और नमक और यह मैंने प्याज और लेसन का पेस्ट लिया है उसको मैंने अच्छे से मिक्सी में पीस लिया है तो यह मैंने शिम्ला मिर्च को अच्छे से फ्राई कर लिया था इसका color देगी कितना अच्छे लग रहे है तो हम बनाना शुरू करते हैं अब हमाए शबची तो मैंने यह थोड़ा से तेल लिया है इसमें अब हम इसमें थोड़ा से जीरा डाले पहरे तेल चेक कर लेते हैं गरम हुआ है कि नहीं इसमें जीरा डाल दिया अब हम इसमें प्याज और रसन का जो हमने पेश्च तेयार किया था उसको डाल देंगे अब इसको थोड़ा सा ऐसी पकने देंगे जब तक इसका कलर प्राउन इश्च ना हो जाए तो इसका कलर देखी कितना अच्छा हो गया है अब इसमें हम लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे हाफ स्पून हल्दी डालेंगे इसको अच्छा से मिक्स करते रहेंगे अब इसमें धन्या पाउडर डालेंगे एक चमस ब्लेक पेपर डालेंगे अब इसमें टेस्ट के हिसाफ से नमक डालेंगे इसको अच्छा से मिक्स करते रहेंगे फ्लेम को तेस्ट करते इंगे इसको इस ही गुमाते रहेंगे हमें इसमें ऐसे चमस घुमाते रहना है क्योंकि वह नीचे लग भी सकती है तो इसको ऐसे चमस घुमाते रहें अब इसमें पीस्टी मूफल ही डालेंगे अभी सिर्फ आधी ही डालेंगे बागी की हम जब बन जाएगी तो उसमें थोड़ी सी और लगेगी तो अभी सिर्फ आधी ही उस करेंगे तो हमारे स्टेफिंग बनके तयार हो गए मैंने इसमें थोड़ी सी धनिया भी डाल दी है अब हमें इसको हमारे जो स्रिम्ण मिच 추 उसके अंदर डालेंगे अब एक छोटा स्पून लेके मैं उसमें थोड़ा थोड़ा लेके स्टफिंग भर दे जाती हूं स्विम्ना मिच के अंदर इसको पूरा अच्छे से भर देंगे हम स्टफिंग से ऐसी ही मैं बाकी सब में भर देती हूं तो मैंने सारी स्विम्ना मिच को तयार कर लिया स्टफ करके अब हम बनाने शुरू करते है हमारी सबजी तो यह जो हमारे पास स्टफिंग बची हुई है इसी के साथ में हम बनाने वाले हैं तो एक एक करके शिम्ना मिच को हम रख देंगे इसमें अच्छे से जमा के याद रहे आप जब श्रिम्ला मिर्ची रख दे उसके बात में आप इसमें चम्मस ना घुमाएं मैंने इसमें पीशी मुफली डाल दिये अब मैं इसको ढग देती हूं पाद से दस मिनिट के लिए तो मैरे श्रिम्ला मिर्ची रख गई है अब हम इसमें एक किलास पानी डालेंगे इसको दस से पंदरा मिनिट के लिए इसको अच्छे से ढग दिया है यह अच्छे से हो गई है अब हमारी सब्जी इसको एक पर देख लेते चेक कर लेते हैं अब हम इसमें धन्या डालेंगे तो मिर्च श्रिम्ला मिर्च की सब्जी बन के तयार हो गई है अगर आपने यह अभी तक ट्राइ नहीं किया है तो ट्राइ जरूर करना और लाइक कर देना शेर कर देना और सब्सक्राइब तो जरूर ही कर देना बेल इकन दबाना मत भूलना तक्स बोजिन और आपके जहां गते लो आपके.